गाइस, इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं nifty और bank nifty के लिए कल के लेवल्स के बारे में, और लास्ट में लोग दो ऐसे स्टॉक्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे जो कि आने वाले एक दो दिन में एक अच्छा खासा अप मूव या फिर डाउन मूव दे सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं nifty के बारे में। तो जैसा कि हमने nifty के लिए लास्ट कई दिनों से बोला हुआ है कि nifty अभी एक फ्लैग पैटर्न टाइप का यहाँ पे फॉर्मेशन कर रहा है, बट यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा बियरनेस यहाँ पे स्टार्टेड है, क्योंकि ये जो सपोर्ट है काफ़ी बार टेस्टेड हो चुका है। ठीक है, एक बार तो इसने लगभग ब्रेक करने का भी कोशिश किया था, बट bank nifty के सपोर्ट की वजह से इसके ऊपर सस्टेन कर गया और लगातार तीन दिनों से यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। मार्केट नीचे जाती है बट अच्छी खासी रिकवरी आ जाती है। तो अब हमें क्या देखना है, अगर bank nifty इसी तरीके से बुलिश रहता है और nifty की क्लोजिंग एटलीस्ट यहाँ पे हो जाती है, मतलब उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचास के ऊपर सस्टेन कर जाती है nifty, क्लोजिंग भी मिल जाती है, तब हमें एक बहुत अच्छा खासा अप साइड में टारगेट मिलने वाला है, जो कि उन्नीस हज़ार सात सौ पचास, उन्नीस हज़ार नौ सौ और बीस हज़ार के लेवल्स भी अपने को देखने को मिलेंगे nifty के अंदर। बट किसी भी तरीके से अगर इसके नीचे क्लोजिंग मिलती है, मतलब इस वाले लाइन पे जो हमने मार्क किया हुआ है उन्नीस हज़ार दो सौ तीस के आसपास अगर क्लोजिंग मिलती है, परफेक्ट क्लोजिंग, मतलब कैंडल हमारे होनी चाहिए एटलीस्ट इस तरीके की होनी चाहिए, इस तरीके की होनी चाहिए, ठीक है, उस तरीके अगर कैंडल होती है तब हमें एक अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिलेगा और nifty हमें आने वाले दिनों के अंदर इस वाले लेवल पे, मतलब अट्ठारह हज़ार नौ सौ से लेकर अट्ठारह हज़ार सात सौ भी आता हुआ nifty हमें दिख सकता है। तो इस लेवल को ध्यान रखना है। बात करते हैं इंट्राडे लेवल्स के बारे में। इंट्राडे लेवल्स की अगर हम लोग बात करें तो nifty का पहला सपोर्ट ये होने वाला है, ये वाला लेवल होगा, ये वाला nifty का पहला सपोर्ट होने वाला है। सपोर्ट जोन थोड़ा सा हम लोग इसको आगे तक करेंगे, जो कि उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास से लेकर उन्नीस हज़ार तीन सौ दस के आसपास का पहला सपोर्ट होगा। सेकंड सपोर्ट हम होगा हमारा वही जिसने ब्रेकडाउन होने की कोशिश किया था लेकिन वहाँ से रिकवरी आ गई थी, वो अपना जोन होने वाला है ये वाला एरिया, मतलब उन्नीस हज़ार दो सौ अस्सी से लेकर उन्नीस हज़ार दो सौ पचास के आसपास का, ठीक है। तो ये वाला अपना सेकंड जोन होने वाला है, मतलब सपोर्ट होने वाला है। बाई चांस किसी भी तरीके से ये लास्ट का जो सपोर्ट है उसको अगर ब्रेक करती है nifty और अगर वहाँ क्लोजिंग मिल जाती है तो एक बहुत बड़े डाउनफॉल के लिए हमें तैयार हो जाना चाहिए। आते हैं एक बार वन आवर के टाइम फ्रेम पे, वहाँ पे देखते हैं। अगर यहाँ पे हम लोग देखें तो one two three four five लगभग फाइव टाइम ये टेस्टेड है ये रेजिस्टेंस। तो अगर किसी भी तरीके से, जैसे कि हमने अभी डेली टाइम फ्रेम पे ये डिस्कस किया था कि किसी भी तरीके से अगर nifty की क्लोजिंग यहाँ पर हो जाती है, मतलब उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचास के ऊपर या फिर साठ के ऊपर सस्टेन कर जाती है, तो एक तरफा रैली हमें देखने को मिलेगी nifty के अंदर। बहुत अच्छा खासा टारगेट हमें ऊपर के साइड में देखने को मिलेगा nifty के अंदर। ये अपनी बात हो गई थी सपोर्ट के लिए इंट्राडे बेसिस पे, ठीक है। बात करते हैं रेजिस्टेंस के लिए। तो nifty के लिए पहला जो रेजिस्टेंस का एरिया होने वाला है वो ये वाला एरिया होगा, ये वाला फर्स्ट रेजिस्टेंस होगा उन्नीस हज़ार चार सौ से लेकर उन्नीस हज़ार चार सौ बीस, सिर्फ बीस पॉइंट का जो रेजिस्टेंस है वो मुझे लग रहा है nifty के लिए फर्स्ट टाइम रोक सकता है। बात करते हैं सेकंड रेजिस्टेंस की, तो यही वाली लाइन है, इसको हम लोग यहाँ पे थोड़ा ड्रैग कर देंगे यहाँ पे। तो ये वाला जो अपना रेजिस्टेंस एरिया है वो है उन्नीस हज़ार चार सौ पचास से लेकर उन्नीस हज़ार पाँच सौ, हाँ पाँच सौ का, मतलब ये भी अपना पचास पॉइंट का रेंज होने वाला है। लेकिन गलती से क्या होगा, अगर इसके ऊपर सस्टेन कर जाती है मार्केट इसके ऊपर, तो यहाँ तक और यहाँ तक के रास्ते खुल जाएंगे आराम से, मतलब उन्नीस हज़ार छः सौ के रास्ते खुल जाएंगे अगर यहाँ पे सस्टेन कर जाती है मार्केट तो। तो ये अपनी बात हो गई nifty की कि अपना first support, second support, first resistance और सेकंड रेजिस्टेंस इसके ऊपर जाएगी तो अच्छा खासा बुलिशनेस हमें मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा। अब हम लोग आते हैं bank nifty के चार्ट के ऊपर। बैंक nifty हमें क्या बोल रहा है? bank nifty हमने पहले ही भी बोला था, लास्ट के दो वीडियो में हम बोलते आ रहे हैं कि मार्केट के अंदर जो भी अभी अपमूव आ रहा है वो उसमें bank nifty और उसके कुछ स्टॉक्स हैं उनका बहुत बड़ा रोल है। क्यों? क्योंकि bank nifty अपने वीकली प्लस डेली के बहुत अच्छे खासे डिमांड जोन से ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो अब इसमें क्या है, इसका हम लोग रेजिस्टेंस देखें तो आज का जो हाई था उसका फर्स्ट रेजिस्टेंस होगा। लेकिन अब हम लोग बात करते हैं तो ये वाला जो एरिया है, ये वाला एरिया, क्योंकि यहाँ से बार बार मार्केट ने रिजेक्शन लिया था, यहाँ से फिर ऊपर गई थी, ये वाला जो एरिया है ये फर्स्ट रेजिस्टेंस है मार्केट के लिए, मतलब चवालीस हज़ार सौ से लेकर चौवालीस हज़ार दो सौ बीस के आसपास का पहला अच्छा खासा रेजिस्टेंस है मार्केट के लिए। उसके ऊपर जाती है तो ये रेड वाली लाइन जो कि मैं बार बार वीडियो में बोलता आ रहा हूँ, चौवालीस हज़ार पाँच सौ का सेकेंड रेजिस्टेंस होने वाला है। उसके ऊपर अगर जाएगी तो चौवालीस हज़ार सात सौ चालीस से लेकर पैंतालीस हज़ार एक सौ पचास के आसपास का बहुत अच्छा खासा रेजिस्टेंस है ये वाला। इसको इतनी आसानी से bank nifty नहीं क्रॉस कर पाएगी। आते हैं हम लोग इंट्राडे लेवल्स पे। पहले हम नीचे सपोर्ट की बात करें तो अभी सपोर्ट पे ट्रेड कर रहा है, किसी भी तरीके से गिरावट आती है इसके अंदर तो तैंतालीस हज़ार तीन सौ चालीस या फिर बीस के आसपास तक सपोर्ट है bank nifty के अंदर। तो bank nifty में ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है।
डर हमारे लिए है सिर्फ Nifty के अंदर। आते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, देखते हैं इंट्राडे लेवल्स के लिए। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो जो पहला रेजिस्टेंस का जो हमारा एरिया होने वाला है वो ये होगा, इसको हम लोग मर्ज कर सकते हैं, ठीक है। तो अपना ये वाला जो एरिया होगा अपना होगा चौवालीस हज़ार एक सौ सत्तर से लेकर चौवालीस हज़ार तीन सौ तीस या फिर पचास के आसपास राउंड फिगर में हम लोग ले सकते हैं। ये पहला रेजिस्टेंस होगा। उसके ऊपर अगर मार्केट जाती है तो अपना ये वाला एरिया को हम लोग ले सकते हैं, ये वाला एरिया सेकंड यहाँ पर रेजिस्टेंस होने वाला है, मतलब जो अपने डेली टाइम फ्रेम पे हमने मार्क किया था। और उसके ऊपर क्या है, मतलब ये वाला जो अपना लेवल्स होने वाला है चौवालीस हज़ार पाँच सौ से लेकर चौवालीस हज़ार सात सौ का दो सौ पॉइंट का यहाँ पे लेवल होने वाला है। बात करते हैं सपोर्ट के लिए। सपोर्ट में अगर आते हैं तो ये सारे सपोर्ट है, ऑलरेडी ये सपोर्ट से ही चल रहा है। लास्ट जो अगर सपोर्ट की बात करें तो अपना ये वाला लेवल हो जाएगा सपोर्ट के लिए, ये वाला लेवल मतलब चौवालीस हज़ार चार सौ पचास सॉरी तैंतालीस हज़ार चार सौ पचास से लेकर तैंतालीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास का जो सौ पॉइंट का जो ये रेंज है वो फाइनल सपोर्ट होगा bank nifty के लिए, ठीक है। इसके ऊपर ऐसा कुछ, इसके नीचे मतलब ऐसा कुछ है नहीं जो इसको हम लोग सपोर्ट मान सकें, ये छोटे मोटे सपोर्ट हैं। तो ये अगर इसकी भी हम लोग बात करें तो अगर छोटी सी गिरावट आती है तो ये भी सपोर्ट कर सकते हैं चौवालीस हज़ार सात सौ सत्तर या फिर चौवालीस हज़ार सात सौ पचास के आसपास। ये अपनी बात हो गई Nifty और bank nifty के लेवल्स के बारे में। अब हम लोग बात करते हैं कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में जो कि आने वाले टाइम में एक अच्छा खासा हमें रिटर्न दे सकते हैं। तो सबसे पहले रडार पे अपना आने वाला है वो है dalmia bharat, ठीक है। ये सीमेंट कंपनी से रिलेट करती है कंपनी ये। इसमें क्या इसने किया है अभी तक, ये अपने सपोर्ट एरिया को रिस्पेक्ट कर रही है, ठीक है। इस वाले को भले इसने ब्रेक कर दिया हो, बट ये क्या है, एक अच्छा खासा ये वाला जो एरिया है एक सपोर्ट है, ठीक है। ये अगर इसको हम लोग ऐसे मार्क करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे एक बहुत अच्छा खासा सपोर्ट है। यहाँ पे प्राइस ने यहाँ पे कंसोलिडेट किया, डाउन आई, फिर यहाँ पे कंसोलिडेट, फिर डाउन, फिर कंसोलिडेट, थोड़ा सा क्लोजिंग करने की कोशिश की, फिर डाउन आई, यहाँ से फिर ब्रेकआउट हुआ अच्छा खासा, फिर रिटेस्ट और यहाँ से एक बहुत बड़ी रैली। तो इसी तरीके से दोबारा से इसी सपोर्ट जोन पे आई है अभी dalmia bharat, ठीक है। इसने क्या किया है, सबसे अच्छी बात यह है कि क्लोजिंग मिली है ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर सस्टेन किया है और उसके बाद दोबारा नीचे आई है। अभी हम इसके अंदर बुलिश नहीं होंगे। इसमें क्या हमें देखना है, पहले ये जो पहला जो हम लोग यहाँ पे एक बॉक्स बना देता हूँ मैं, ये वाला जो एरिया है ना, पहला हर्डल यहाँ से लेकर, ठीक है, पहला हर्डल होने वाला है। अगर किसी भी तरीके से dalmia bharat उन्नीस सौ बारह या फिर पंद्रह के ऊपर सस्टेन कर जाती है तब इसके रास्ते यहाँ तक एटलीस्ट खुल जाएंगे उन्नीस सौ सत्तर और उसके ऊपर अगर जाती है तो उन्नीस सौ अस्सी और यहाँ लास्ट यहाँ तक उन्नीस सौ नब्बे, तीन टारगेट हम लोग यहाँ पर रख सकते हैं। उन्नीस सौ सत्तर के आसपास का फर्स्ट टारगेट, उन्नीस सौ अस्सी के आसपास का सेकंड, और उसके बाद ये उन्नीस सौ नब्बे या फिर पचानवे का, ठीक है, ये अपना थर्ड टारगेट होगा। मतलब यहाँ पे बहुत अच्छा खासा रेजिस्टेंस है, ठीक है, तो यहाँ पे इतनी जल्दी ऊपर नहीं जा पाएगी, यहाँ पे कंसोलिडेट कर सकती है या फिर थोड़ा सा डाउन मूव आ सकती है। हमें बुलिश इसके अंदर होना है जब ये उन्नीस सौ बारह या फिर पंद्रह के ऊपर सस्टेन करना स्टार्ट कर जाए। स्टॉप लॉस हमें यहाँ पे शिफ्ट कर सकते हैं हम लोग अट्ठारह हज़ार सॉरी अट्ठारह सौ पिचासी के आसपास का, और यहाँ तक के टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं dalmia bharat में। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे भी अगर हम लोग आते हैं तब यहाँ पे हम लोग देखेंगे ये बहुत अच्छा खासा रेंज ब्रेकआउट टाइप का, सॉरी ये बहुत अच्छा खासा रेंज ब्रेकआउट टाइप का यहाँ पे स्ट्रक्चर बना रहा है। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे देखिए one two three four five और सिक्स, लगभग थ्री टू सिक्स टाइम्स ये टेस्टेड हो चुका है। किसी भी तरीके से अगर प्राइस नीचे फिर ऊपर नीचे ऐसे करके उसके बाद अगर इस ऊपर सस्टेन कर जाती है और इसके ऊपर चली जाती है ना, मतलब यहाँ पे, हाँ यहाँ पे अगर सस्टेन कर जाती है तो ऊपर कुछ भी नहीं है, ये सारे थोड़े मोड़े रोक सकते हैं। यहाँ तक का आपको टारगेट देखने को मिलेगा dalmia bharat के अंदर। अब जो अगला स्टॉक होने वाला है उसको हम लोग इसके अंदर डिस्कस करेंगे, एक्सिस बैंक, ठीक है। एक्सिस बैंक में क्या है, मैं अभी बुलिश नहीं हूँ इसके अंदर, आ, मैं डेली टाइम फ्रेम पे आऊँगा एक्सिस बैंक के, मैं इसके अंदर बुलिश अभी नहीं हूँ। इसमें क्या रीज़न क्या है, ये बहुत अच्छा खासा रेंज था यहाँ पे, सपोर्ट ऊपर सपोर्ट ऊपर सपोर्ट ब्रेक, फिर यहाँ पे कंसोलिडेट, फिर यहाँ पे नीचे डाउनफॉल, डाउनफॉल में थोड़ा सा इस वाले डिमांड जोन या फिर इस सपोर्ट को बोलेंगे, थोड़ा सा एग्रेसिव एंट्री मिलके फिर ऊपर, फिर ट्वेंटी एम ए प्लस इस सप्लाई जोन के अंदर एंट्री, उसके बाद फिर प्राइस नीचे आ रही है धीरे धीरे। वीकली टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग आएंगे तब यहाँ पे क्या पाएंगे हम लोग, one two three four five six, लगभग सेवन सेवन वीक के कंसोलिडेशन को यहाँ पे ब्रेक हुआ है, प्रॉपर कैंडल ने क्लोज किया है वीकली टाइम फ्रेम पे। वीकली के डिमांड जोन में एंट्री मिल चुकी है, बट इतनी आसानी से प्राइस ऊपर चली जाएगी इतना आसान अभी नहीं होने वाला है एक्सिस बैंक के लिए। तो इसमें मैं क्या देख रहा हूँ कि हो सकता है प्राइस थोड़ी सी इसके अंदर इस तरीके से बनाइए, ऊपर जाए फिर नीचे आए फिर ऊपर जाए फिर नीचे आए, और सडनली एक बड़ी सी रेड कैंडल यहाँ तक एटलीस्ट मार्केट लेके आ जाए, या फिर उन्नीस सौ बीस बाईस तक एक बड़ी रेड कैंडल यहाँ पे हमें देखने को मिल जाए, ठीक है। जैसे यहाँ पे हमें दो सौ सॉरी उन्नीस सौ बीस या फिर बाईस के आसपास अगर एंट्री मिलती है हमें एक्सिस बैंक के अंदर, तब हम इसके अंदर बुलिश हो सकते हैं उन्नीस सौ पाँच के स्टॉप लॉस के साथ में, ठीक है। उन्नीस सौ पाँच के स्टॉप लॉस के साथ में हमें इसके अंदर आ, हम लोग सॉरी नौ सौ पाँच के स्टॉप लॉस के साथ में इसके अंदर हम लोग बुलिश हो सकते हैं, जिसके अंदर फिर जो टारगेट होगा ना वो बहुत अच्छे खासे अपसाइड में हो सकते हैं, क्योंकि ये जो लेवल्स हैं ये सारे गार्बेज हैं। क्योंकि जब प्राइस यहाँ पे आएगी और फिर यहाँ से ब्रेकआउट देगी ना, बहुत अच्छा खासा टारगेट देखने को मिलेगा। और इसके अंदर अगर यहाँ से अगर मान लो प्राइस चली जाती है, बैंक nifty अच्छे खासी बुलिशनेस में चली जाती है, H D F C bank, S B I bank, ये सारे बैंक अगर सपोर्ट कर जाते हैं बुलिशनेस को, तो प्राइस एक्सिस बैंक मजबूत तब होगी जब एक्सिस बैंक की क्लोजिंग एटलीस्ट यहाँ पे होगी, मतलब उन्नीस सौ साठ के ऊपर जब मार्केट एक्सिस बैंक को सब यहाँ पे सस्टेन करवाना स्टार्ट कर जाएगी, उसके बाद हम इसके अंदर बुलिश होंगे और टारगेट हमारे को अच्छे खासे मिलेंगे। उन्नीस सौ इंट्राडे बेसिस पे हम लोग उन्नीस सौ साठ के ऊपर अगर हम लोग एंट्री लेते हैं तो पहला सा टारगेट होगा हमारा उन्नीस सॉरी नौ, अगर इंट्राडे बेसिस पे, सॉरी बार बार मुझे dalmia bharat के लेवल्स याद आ रहे हैं, सॉरी, हमें देखना है यहाँ पे अगर एक्सिस बैंक नौ सौ साठ के ऊपर सस्टेन करना स्टार्ट कर जाती है तो इंट्राडे बेसिस पे हमें पहला टारगेट मिलेगा नौ सौ सत्तर का, और उसके ऊपर जो अगला रेजिस्टेंस होने वाला है नौ सौ अस्सी के आसपास का, और यहाँ तक के टारगेट मतलब नौ सौ नब्बे तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। और हो सकता है अगर मार्केट ने सपोर्ट किया तो हमें एक्सिस बैंक में एक नया ऑल टाइम हाई भी देखने को मिले। लेकिन अगर यहाँ एंट्री मिलती है आपकी तो काफ़ी सेफ होंगे और यहाँ से प्राइस के ऊपर जाना काफ़ी ज़्यादा आसान होगा, क्योंकि यहाँ से बुलिशनेस मुझे नहीं दिखता। अगर मैं बुलिश हूँगा तो थोड़ा सा मैं लेट इसके अंदर एंट्री करूँगा कंफर्मेशन के साथ में यहाँ पे, तो इसके अंदर इसको आपको रडार पे रखना है। अगर प्राइस किसी भी तरीके से यहाँ पे आती है अपने रिस्क मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग नौ सौ पाँच का स्टॉप लॉस के साथ में इसके अंदर ट्रेड हम लोग ले सकते हैं। उसके बाद हमारे को टारगेट बहुत अच्छे खासे एक्सिस बैंक में देखने को मिलेंगे। तो गाइज ये थी हमारी वीडियो मार्केट व्यू के ऊपर, प्लस ये जो दो स्टॉक्स हैं, होप ये आपको सम, समझ में आए होंगे। और उम्मीद करते हैं इसी तरीके की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। और अगर आपको Telegram Channel ज्वाइन करना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने Telegram Channel का लिंक भी डाल दिया है, तो वहाँ से आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए गाइस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए bye, take care and keep watching my videos.